शिवलिंग के रूप में भगवान शिव जहाँ भी विराजमान हुए हैं, वह प्रसिद्ध तीर्थ स्थलों के रूप में जाना जाता है। वैसे तो भगवान शिव के अनगिनत शिवलिंग जगह-जगह स्थापित हैं, लेकिन इनमें से बारह शिवलिंगों को दिव्य ज्योतिर्लिंग का महत्व दिया गया है। शिव के इन्हीं बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है घृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज के वीडियो में हम बात करेंगे घृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग के बारे में। भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से घृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग आखिरी ज्योतिर्लिंग है, या इसे हम बारहवें ज्योतिर्लिंग के रूप में भी जानते हैं। ग्यारह ज्योतिर्लिंगों की तरह भगवान शिव के अंतिम ज्योतिर्लिंग घृष्णेश्वर की भी महिमा अपरंपार है। इस ज्योतिर्लिंग का वर्णन शिव पुराण में भी किया गया है। ऐसी मान्यता है कि इस ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने से भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। आइए जानते हैं इस अंतिम ज्योतिर्लिंग की कहानी और यहाँ की कुछ खास बातें। सबसे पहले हम बात करते हैं कि यह ज्योतिर्लिंग कहाँ है। तो यह ज्योतिर्लिंग Maharashtra राज्य के दौलताबाद से 11 किलोमीटर दूर वेरुल गांव में स्थित है। इस ज्योतिर्लिंग को घुश्मेश्वर ज्योतिर्लिंग के नाम से भी जाना जाता है। इस मंदिर का निर्माण 18वीं शताब्दी में इंदौर की महारानी अहिल्याबाई होलकर ने करवाया था। शहर के शोर शराबे से दूर स्थित यह मंदिर शांति एवं सादगी से परिपूर्ण था। इस मंदिर का निर्माण 24 खम्भों के द्वारा हुआ है और इन खम्भों पर बहुत ही सुंदर कलाकारी है। यह मंदिर शिल्प कला के लिए भी काफ़ी प्रसिद्ध है और साथ ही मंदिर की दीवारों पर देवी देवताओं के चित्र बने हुए हैं। बारह ज्योतिर्लिंगों की यात्रा का समापन इस अंतिम ज्योतिर्लिंग से ही होता है और इस मंदिर के तीन द्वार हैं। मुख्य मंदिर से पहले कोकिला मंदिर है। भक्तगण पहले इस मंदिर में रुकते हैं। दूर दूर से भक्तगण इस पावन तीर्थ पर आते हैं और अभिषेक करते हैं। इस मंदिर के आसपास कई अन्य मंदिर भी हैं। तो अगर आप इस ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने जा रहे हैं तो वहाँ जितने भी आसपास मंदिर हैं आप उनके भी दर्शन कर सकते हैं। भगवान के बारह ज्योतिर्लिंगों में से यह सबसे छोटा ज्योतिर्लिंग है और यहाँ भगवान शिव के दर्शन करने हेतु गर्भगृह में प्रवेश के लिए बहुत सारे नियम हैं और उसी नियम के अनुसार भक्तगण वहाँ दर्शन कर सकते हैं। मंदिर परिसर में बनी लाल पत्थर की दीवारें ज़्यादातर भगवान शिव और भगवान विष्णु के दस अवतारों को दर्शाती हैं। गर्भगृह में पूर्व की ओर शिवलिंग है और इसके मार्ग में आप नंदी के भी दर्शन कर सकते हैं। यह शिवलिंग भगवान शिव की अपार भक्त रही घुष्मा की भक्ति का स्वरूप है और उसी के नाम पर इस शिवलिंग का नाम घुश्मेश्वर ज्योतिर्लिंग पड़ा था।
तो चलिए जानते हैं कि कैसे इस मंदिर का नाम घृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग पड़ा। दक्षिण दिशा में देवगिरी पर्वत के पास सुधर्मा नामक ब्राह्मण अपनी पत्नी सुधिया के साथ रहता था। वह बहुत ही बड़ा शिव भक्त था और प्रतिदिन भगवान शिव की विधि विधान से पूजा किया करता था। वे दोनों पति पत्नी खुशी खुशी अपना जीवन यापन कर रहे थे, लेकिन एक बात का दुख था कि उनकी कोई संतान नहीं थी। पड़ोसियों द्वारा उन पर व्यंग किया जाता था कि उनकी कोई संतान नहीं है। इसी बात से एक बार सुधिया ने दुखी होकर सुधर्मा से बोली कि इस पृथ्वी का नियम है कि वंश आगे संतान से ही चलता है, लेकिन हमारी कोई संतान नहीं है तो इससे हमारा वंश नष्ट हो जाएगा। उसने सुधर्मा से कहा कि इसका एक ही उपाय है कि आप मेरी बहन घुष्मा से विवाह कर लें। लेकिन ऐसा सुनकर सुधर्मा ने कहा कि इस विवाह से सबसे ज़्यादा दुख तुम्हें ही होगा। लेकिन अपनी जिद से सुधिया ने अपनी बहन का विवाह अपने पति सुधर्मा से करवा दिया। घुष्मा भगवान शिव की परम भक्त थी। वह प्रतिदिन 101 पार्थिव शिवलिंग बनाकर पूरी भक्ति और निष्ठा से उनकी पूजा करती थी और फिर एक तालाब में उन्हें विसर्जित करती थी। उस पर भगवान भोलेनाथ की महान कृपा थी। समय के साथ साथ घुष्मा ने एक पुत्र को जन्म दिया। बच्चे के आने से घर में खुशी और उल्लास का माहौल छा गया, लेकिन घुष्मा से मिली खुशी उसकी बड़ी बहन सुधिया को पसंद नहीं आई। वह सुधिया सुधिया घुष्मा से जलने लगी। उसका पुत्र सुधिया को खटकने लगा और एक रात अवसर पाकर सुधिया ने उसके पुत्र की हत्या करके उसी तालाब में फेंक दी जिसमें वह पार्थिव शिवलिंग को विसर्जित करती थी। इस घटना से पूरे परिवार में मातम छा गया। सब विलाप करने लगे, लेकिन शिव भक्त घुष्मा को अपनी भक्ति पर पूर्ण विश्वास था। वह बिना किसी दुख विलाप के रोज की तरह उसी तालाब में सौ शिवलिंगों की पूजा कर रही थी। इतने में उसे तालाब से ही अपना पुत्र वापस आता दिखा। यह सब भगवान शिव की महिमा थी कि घुष्मा ने अपने मृत पुत्र को फिर से जीवित पाया। उसी समय भगवान शिव वहां प्रकट होकर घुष्मा को दर्शन देते हैं। भगवान उसकी बहन को दंड देना चाहते थे, लेकिन घुष्मा अपने अच्छे आचरण के कारण भगवान से अपने बहन को क्षमा करने की विनती करती है। अपनी अनन्य भक्त की प्रार्थना पर शिव ने घुष्मा से वरदान मांगने को कहा। तब घुष्मा कहती है कि मैं चाहती हूँ कि आप लोक कल्याण के लिए हमेशा के लिए यहाँ पर बस जाएं। भक्तों के नाम को जग में अमर करने के लिए शिव ने कहा कि मैं अपनी भक्त के नाम से यहाँ घुष्मेश्वर के नाम से जाना जाऊंगा। तब से यह जगत में शिव के अंतिम ज्योतिर्लिंग के तौर पर यहाँ पर उनकी पूजा की जाती है और तभी से वहाँ यह घुष्मेश्वर ज्योतिर्लिंग के नाम से स्थापित हो गए।
तो यह थी घृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग से जुड़ी हुई कथा। अब हम बात करते हैं कि हम घृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग कैसे पहुंच सकते हैं। अगर आप यहाँ पर बाई फ्लाइट आना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ के सबसे नज़दीकी एयरपोर्ट औरंगाबाद एयरपोर्ट आना होगा और यहाँ से घृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग की दूरी 30 किलोमीटर है। वहाँ से आप कोई भी कैब या बस के द्वारा ज्योतिर्लिंग तक आसानी से पहुँच सकते हैं। अगर आप यहाँ पर बाई ट्रेन आना चाहते हैं तो घृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग के लिए देश के किसी भी शहर से औरंगाबाद के लिए कई हिस्सों से सीधी ट्रेन की सुविधा उपलब्ध है। लेकिन फिर भी अगर आपके शहर या राज्य से औरंगाबाद के लिए सीधी ट्रेन की सुविधा नहीं है तो आप पहले मनमाड़ स्टेशन पहुंच सकते हैं और फिर मनमाड़ से ही दूसरी ट्रेन लेकर औरंगाबाद के लिए आ सकते हैं। और औरंगाबाद से मंदिर की दूरी 30 किलोमीटर है, तो वहाँ से आप कोई भी कैब या ऑटो या बस की मदद से मंदिर तक पहुँच सकते हैं। और अगर आप इस मंदिर पर बाई रोड आना चाहते हैं तो आपको नेशनल हाईवे संख्या 211 grishneshwar मंदिर और औरंगाबाद शहर के पास से ही होकर निकलती है, तो आप यहाँ पर बाई रोड भी आसानी से पहुँच सकते हैं। तो ये था घृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग से जुड़ा हुआ वीडियो, जिसकी मैंने आपको संपूर्ण जानकारी दी है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर ज़रूर क्लिक करें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।